Good morning to everybody, welcome to my channel. आज नया टॉपिक लेकर आया आपका सामने, sinter fines effect in the furnace, inside the furnace. अभी इसमें सिंटर फाइन्स है, FURNACE में जाने पर क्या-क्या प्रॉब्लम आता है, उसका RECTIFIED कैसा करना है, मैं आज का क्लास में मैं आपका साथ शेयर करना चाहता हूँ। एक्चुअली इसमें एक ही प्रॉब्लम है, सिंटर है, आ, परसेंटेज है, मतलब FURNACE में ज़्यादा करेगा, उसका चलते हैं सिंटर में फाइन्स है, FURNACE में जाने का चांसेस रहेगा। मतलब है पहले सिंटर प्लांट से जो यहाँ मटेरियल आ रहे हैं सिंटर फाइन्स है बंकर में जा रहे हैं, उसका नंबर ऑफ ड्रॉपिंग पॉइंट्स कितना है पहले देखना है। जितना ड्रॉपिंग पॉइंट्स रहेगा उसका, आ, जो फाइन्स वहाँ जनरेशन है, इनपुट क्या है, स्टॉक हाउस में जो मटेरियल जा रहा है, मतलब है वहाँ से जो मटेरियल आ रहा है उसका मतलब है, आ, एनालिसिस से करना चाहिए। मतलब है सिंटर प्लांट है, आफ्टर सिंटर प्लांट है, बिफोर स्टॉक हाउस, ये बीच में जो सिंटर फाइन्स आ रहा है वहाँ का परसेंटेज यहाँ का परसेंटेज डिफरेंस रहेगा। उसके बाद है वहाँ से स्टॉक हाउस से नीचे जैसा आ रहा है वहाँ मतलब स्क्रीन का आफ्टर स्क्रीन है, आ, आफ्टर स्क्रीन का बाद है FURNACE में जो जा रहा है उसका भी एनालिसिस बीच बीच में चेक करना चाहिए, स्क्रीन एनालिसिस करना चाहिए। फाइन्स जनरेशन है, अब्रेसिव इंडेक्स है, जितना कम कर सके FURNACE प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा, कोक रेट भी घटेगा, रिड्यूस करेगा कोक रेट। अभी कभी-कभी रिसिंग ऊपर जैसा मटेरियल जा रहा है जो चार्जिंग कन्वेयर थ्रू, जो, रिसिंग ऊपर में मटेरियल जा रहा है उसका भी सिंटर का ओनली सिंटर, रहने से ओनली सिंटर बैच का जो मटेरियल है वो भी चेक कर सकता है पॉसिबिलिटी रहने पर। अभी इसमें सिंटर में जो फाइन्स जा रहा है FURNACE में फाइन्स जाने से मतलब इफेक्ट क्या पड़ेगा, मैं आज का क्लास में आपको समझाएँगे।
नंबर वन है, अभी जैसा सेंटर में फाइंस जा रहा है, रेफरेंस मतलब है बहुत कुछ चेंज होता है। अल्टरनेट पॉइंट्स क्या क्या चेंज होगा, वेरिएशंस क्या क्या होगा, मैं आज का क्लास में आपको समझाएँगे। नंबर वन है, अपटेक्स टेम्परेचर है फ्लक्चुएट करेगा। नंबर वन पॉइंट है, अपटेक्स टेम्परेचर है फ्लक्चुएट करेगा। नंबर टू है, वॉल स्टिकिंग होने का चांसेस रहेगा, उसका चलते स्कैफोल्डिंग का प्रॉब्लम आ सकता है। नंबर टू है, स्कैफोल्डिंग प्रॉब्लम आएगा। नंबर थ्री है, C O by C O two factor है चेंज होने का चांसेस रहेगा, उसका से चलते ईटा सी ओ टू जो मेंटेन होना है वो परसेंटेज है चेंज करेगा। नंबर फोर है, इसमें ग्रैनुलर जोन में जो रिडक्शन जोन है इनडायरेक्ट रिडक्शन परसेंटेज है घटेगा, मतलब है चेंज करेगा। इनडायरेक्ट रिडक्शन परसेंटेज है सपोज है 85 परसेंटेज से 65 परसेंट भी आ सकता है। धीरे धीरे ग्रेजुअली ये परसेंटेज घटते जाएगा। 85 से 5 परसेंट जैसा घटा है, ये एनालिसिस सेंटर में फाइंस देखना पड़ेगा। नंबर फाइव है यही है। नंबर सिक्स है, अभी इसमें डायरेक्ट रिडक्शन परसेंटेज बढ़ेगा। नंबर सेवन है, अभी डायरेक्ट रिडक्शन परसेंटेज जैसा बढ़ रहा कोक रेट है बढ़ने का चांसेस रहेगा। उसके बाद है अपना डेडमैन जोन भी चेंज होगा। ये डेडमैन जोन है चेंज होने से पहले अपना इधर है कोहिसिव जोन है मेन चेंज होगा। कोहिसिव जोन है चेंज होने का मेन कारण है, मतलब है उसमें जो अनरिड्यूसिबल पार्टिकल है एस आई ओ टू, उसमें अनरिड्यूसिबल पार्टिकल जो रहेगा एफ ई ओ गैंग में एस आई ओ टू, इसमें एफ ई ओ दोनों ये परसेंटेज है बढ़ेगा, उसका चलते दोनों बॉन्डिंग होके पेलेट स्ट्रक्चर बनेगा। पेलेट स्ट्रक्चर कोहिसिव जोन में बनने से वही इधर ट्रांसफर करेगा डेडमैन जोन में। डेडमैन जोन में यही प्रॉब्लम करेगा, मतलब है हीट ज़्यादा लेगा, उसका चलते टेम्परेचर है घटने का चांसेस रहेगा। रैप्ट जोन है, जितना मेंटेन होना है उतना मेंटेन हो नहीं पाता है, रैप्ट टेम्परेचर है घटेगा। उसका चलते जो बोरोड रिएक्शंस है two C plus O two two C O जो गैसेस बनना है वो गैसेस हैं आपको कम परसेंटेज बनेगा। सॉल्यूशन लॉस रिएक्शन है, रिवर्स रिएक्शन है, two C plus O two two C O reverse होके C two C plus O two जो रिएक्शन बनेगा उसको डिकम्पोज होके अभी पार्शियल सी ओ बनेगा। उसका चलते सी ओ परसेंटेज है जितना मेंटेन होना है FURNACE में अवेलेबिलिटी कम रहेगा। उसका चलते पूरा FURNACE जो कार्बन कैरी करना है जोन्स में मेंटेन होना है वो जोन्स में प्रॉपर जोन से मेंटेन हो नहीं पाता है। उसका चलते टोटली एंटायर प्रोसेस है जोन्स शिफ्ट करेगा। धीरे धीरे ये स्कैफोल्डिंग ऐसी कंटिन्यू चलाने से कोई सो जोन डेडमैन जोन में जितना स्कैब बनना है उससे ज़्यादा स्कैब बनेगा। उसका चलते FURNACE इरेगुलरिटी कंडीशन में जाएगा। उसका चलते FURNACE स्लैग टेम्परेचर है, हॉट मेटल टेम्परेचर है, डिफरेंस रहेगा। टैप होल ये प्रॉब्लम टाइम में टैप होल है शॉर्ट लेंथ आने का चांसेस भी रहेगा। टोटली है टैप होल शॉर्ट लेंथ रहने से FURNACE प्रोडक्टिविटी है घटेगा, मतलब है हॉट मेटल में सिलिकॉन भी चेंज करेगा। यही प्रॉब्लम है सिंटर में FINES जाने से मेजर प्रॉब्लम ये आ सकता है। अल्टरनेट प्रॉब्लम्स है, सेकेंडरी प्रॉब्लम्स हैं, ऐसी मतलब है जो फ्लेम है वहाँ प्रोड्यूस होना है पेरी पेरी में आ, प्रोड्यूस होने का चांसेस रहेगा। उसका चलते शेल टेम्परेचर भी बढ़ेगा। मतलब है सिंटर में FINES कंटिन्यू जाने पर शेल क्रैक होने का चांसेस भी रहेगा, मतलब रिफ्रैक्टरी अटैक करेगा। इनसाइड रिफ्रैक्टरी पूरा अटैक होने का बाद है वो टेम्परेचर है शेल को ट्रांसफर करेगा, शेल ने रेड हार्ट होने का चांसेस भी रहेगा। ये सेकेंडरी प्रॉब्लम है। और एक बार है सिंटर में FINES जाने से क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकता है देख लेते हैं।
सबसे पहले उसमें पढ़ने से टॉप टेम्परेचर से मतलब है अपटेक्स टेम्परेचर वेरी करेगा। नंबर टू है स्कैफोल्डिंग प्रॉब्लम आ सकता है। स्कैफोल्डिंग प्रॉब्लम मतलब है वॉल स्टिकिंग प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। अपटेक्स टेम्परेचर है वेरी क्यों होता है उसका मैं एक्सप्लेनेशन कर रहा, देखिएगा। एक्चुअली अपटेक्स टेम्परेचर है उसमें वेरी फ्लक्चुएशन करने का मेन कारण यही है, सिंटर में जो एंगल ऑफ रिपोज है जितना मेंटेन होना है उतना मेंटेन होना पाता है। उसका चलते डिस्ट्रीब्यूट में सिंटर जिसको मतलब है जिस एंगल में गिरना है वो एंगल में नहीं गिरेगा। उसका चलते आयरन का जो F E two O three phases transformation है वो जोन से शिफ्ट करेगा, मतलब है लोकेशन शिफ्ट करेगा। उसका चलते पार्शियल सी ओ जो आ रहे हैं वो इरेगुलर कंडीशन में लेके जाएगा। उसका चलते स्कैफोल्डिंग बनेगा। स्कैफोल्डिंग मतलब है वॉल स्टिकिंग है। मेन है जिस एंगल में गिरना है वो एंगल में नहीं गिरेगा या अल्टरनेट प्रॉब्लम से आते रहेगा। स्कैफोल्डिंग का बाद है अभी उसमें नीचे से two C plus O two two C O जो सी ओ गैस है standard stability C O gas है वो पर ट्रांसफर कर रहा वो परसेंटेज है। अभी सॉल्यूशन लॉस रिएक्शन है ज़्यादा बढ़ने से two C plus O two two C O जो प्रोडक्ट है टू सी ओ कम होके रिवर्स रिएक्शन है two C plus O two C O decompose होके ये कार्बन है पार्शियल सी ओ बनाएगा। उसका चलते अभी उसमें जितना सी ओ मेंटेन होना है अपटेक्स में 18 टू 22 है वो परसेंटेज मेंटेन नहीं होता है। सी ओ टू परसेंटेज में लिटिल बिट चेंज करेगा। C O by C O two factor है जितना मेंटेन होना है इन वॉल्यूम का साथ है उतना मेंटेन हो नहीं पाता है। उसका चलते गैसेस वॉल्यूम भी है जितना फैक्टर में बनना है उतना फैक्टर में बन नहीं पाता है। उसमें अभी C O by C O two factor change करने से eta C O two efficiency thermal efficiency है चेंज होने का चांसेस रहेगा।
उसके बाद है ग्रैनुलर जोन में इनडायरेक्ट रिडक्शन परसेंटेज है, जितना मेंटेन होना है उतना मेंटेन हो नहीं पाता है। रिडक्शन है परसेंटेज है, यहाँ जितना ग्रैनुलर जोन में सी ओ परसेंटेज है, टू सी ओ जो प्रोडक्ट है, two C plus O two, two C O जो प्रोडक्ट है, जितना ग्रैनुलर जोन में इन्वॉल्वमेंट होना है उतना इन्वॉल्वमेंट हो नहीं पाता है। उसका चलते टेम्परेचर प्रोफाइल है चेंज होता है। उसका चलते इनडायरेक्ट रिडक्शन परसेंटेज है 85 परसेंटेज से 65 परसेंटेज आने का चांसेस भी रहेगा। अगर ये इनडायरेक्ट रिडक्शन परसेंटेज है 65% आने से अपना 35% है डायरेक्ट रिडक्शन है होने का चांसेस रहेगा। उसका चलते कोक रेट भी बढ़ेगा। एंटायर प्रोसेस में कोक रेट का साथ है फ्यूल रेट बढ़ने का चांसेस भी रहेगा। उसके बाद है इसका जो कोहिसिव जोन में जितना ये होना है डेडमैन जोन को इफेक्ट करेगा। गैंग में एस आई ओ टू जो परसेंटेज है उसका अनरिड्यूसिबल जो डायरेक्ट रिडक्शन में F E O plus C F E plus C O जो रिएक्शन ज़्यादा बनेगा, मतलब है 85 परसेंटेज इनडायरेक्ट रिडक्शन होने से 35 परसेंट है F E O plus C F E plus C O ये आई कोक रेट का साथ है ये रिएक्शन बनेगा। मतलब जैसे ये रिएक्शन बन रहा है कोक है ज़्यादा कंज्यूम करेगा। उसका चलते अपना जितना अच्छा सी एस आर रहने से भी है coke strength after reaction, coke reactivity index है, गुड पैरामीटर्स मेंटेन करने से भी है, ये इंटरनल प्रॉब्लम का चलते अभी यहाँ कोक रेट बढ़ने का चांसेस रहेगा। अभी इसमें डेडमैन जोन में कोइसू जोन में जो यहाँ रिएक्शन हुआ सिलिका एफ ई ओ अनरिड्यूसिबल पार्टिकल जो ऊसाइट स्ट्रक्चर है जो रहेगा F E O S I O two का साथ है बॉन्डिंग होके F E O S I O two pellet structure बनेगा। पेलेट स्ट्रक्चर है एंडोथर्मिक रिएक्शंस को प्रमोट करेगा। एंडोथर्मिक रिएक्शंस जितना वहाँ एटमॉस्फेयर बढ़ रहा है मतलब है एक्सोथर्मिक रिएक्शन प्रोडक्ट घटेगा, एंडोथर्मिक रिएक्शंस बढ़ेगा। उसका चलते पार्शियल रिडक्शन गैसेस हैं वहाँ एटमॉस्फेयर बढ़ने का चांसेस रहेगा। वो पर कंटिन्यूस स्कैफोल्डिंग है ये पैरामीटर के साथ है लॉन्ग टाइम चलाने पर डेडमैन जोन में स्कैब बनने का चांसेस रहेगा। मतलब है लोअर स्टैक बिल्ली एरिया में और डेडमैन जोन है, इंटरमीडिएट है, ये वो टू ईयर है, बिलो टू ईयर में आपका स्कैब्स बनने का चांसेस रहेगा लिक्विड एटमॉस्फेयर जोन में। अभी डेडमैन जोन में जो यहाँ एटमॉस्फेयर है, रैफ्ट जोन बन रहा है, उसका हाइट विड्थ जितना मेंटेन होना है रेगुलर से इरेगुलर कंडीशन में चेंज करेगा। उसका चलते जितना वहाँ इंडोथर्मिक रिएक्शंस हैं कम बनाना है, मतलब है रेगुलर जितना बनाता है बनता है उससे ज़्यादा बनेगा। उसका चलते टोटल एंटायर मतलब है एंटायर प्रोसेस में गैसेस वॉल्यूम में चेंज करेगा, उसमें कॉम्पोजिशन भी चेंज होगा। अपटेक्स टेम्परेचर है, C O C O two percentage है, चेंज करने पर मतलब फैक्टर चेंज होने पर थर्मल फैक्टर्स हैं वो चेंज होने पर ये अपटेक्स टेम्परेचर है फ्लक्चुएट करेगा। उसके बाद है अपना इधर है एक ही प्रॉब्लम आ सकता है डेडमैन जोन में जो हॉट मेटल टेम्परेचर रैफ्ट है टू थाउजेंड टू हंड्रेड है, जनरली रेगुलर प्रोसेस में अभी जितना मेंटेन हो रहा है हॉट मेटल टेम्परेचर है, slag temperature more than 50 degree slag temperature ज़्यादा रहेगा, आपको भी पता है। ये 2200 डिग्री सेंटीग्रेड से अभी जैसा हॉट मेटल टेम्परेचर है 1550 मेंटेन होना है, वो 1500 हो जाता है। स्लैग टेम्परेचर है 1550 रहेगा। अगर हॉट मेटल टेम्परेचर है 1450 ड्रॉप होने से 1500 स्लैग टेम्परेचर मेंटेन होगा। कोहेसिव जोन में पेलेट स्ट्रक्चर है S A O two F O के साथ बॉन्डिंग होने से हॉट मेटल में सिलिकॉन ड्रॉप होने का चांसेस भी रहेगा। अभी टैपिंग ओपन होने का बाद है जितना अभी वहाँ सिलिकॉन आना है वो पार्शियल सिलिकॉन है इसमें ट्रांसफ़र करेगा। हॉट मेटल टेम्परेचर है ज़्यादा रहेगा। स्टार्टिंग में आ, ये पंद्रह मिनट है हॉट मेटल आने से दो तीन मिनट है सिलिकॉन आएगा, पुराना का जो सिलिकॉन प्रोडक्ट है। और बाद में सिलिकॉन घटेगा, टेम्परेचर तो पार्शियल जो टेम्परेचर प्रोफाइल मेंटेन हो रहा है वो टेम्परेचर के चलते हाई टेम्परेचर पार्शियल टाइम में रहेगा, सिलिकॉन अभी उसमें ड्रॉप करेगा। स्लैग कटिंग होने का बाद है जितना स्लैग में एफ यू ओ रन है वो एफ यू ओ भरने का चांसेस भी रहेगा, बी टू बेसिसिटी है घटने का चांसेस भी रहेगा। उसके बाद है टैप होल ओपन होने का बाद है स्टार्टिंग में जितना सिलिकॉन है अभी एवरी मतलब है टैपिंग ड्यूरेशन टाइम में सिलिकॉन फ्लक्चुएशन कर सकता है, यही प्रॉब्लम आएगा। उसका चलते ये FURNACE टेम्परेचर प्रोफाइल चेंज होने पर, पैरामीटर्स चेंज होने पर टैप होल में जो मास है पुशिंग है तो कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट मास जाने से टैप होल है शॉर्ट लेंथ होने का चांसेस रहेगा। और एक बार देख लेते हैं। फर्स्ट है अपटेक्स टेम्परेचर है फ्लक्चुएट करेगा, सेकंड वन है स्कैफोल्डिंग का प्रॉब्लम फेस करेगा, थर्ड वन है C O by C O two thermal factors change होगा, नंबर फोर है उसमें ईटा सी ओ टू जो रहेगा वो प्रॉब्लम भी कर सकते हैं, नंबर फाइव है उसमें ग्रैनुलर जोन में जो इनडायरेक्ट रिडक्शन परसेंटेज है रिड्यूस करेगा, नंबर सिक्स है डायरेक्ट रिडक्शन परसेंटेज है चेंज करेगा। मतलब है इनडायरेक्ट रिडक्शन परसेंटेज है सिक्सटी फाइव होने से थर्टी फाइव है ये प्रॉब्लम होगा। नंबर एट है जितना वहाँ हो रहे हैं वही प्रॉब्लम है ये होता है। कोइसू जोन में जो F E O S A O two जो बॉन्डिंग होना था वो बॉन्डिंग है दूसरा स्ट्रक्चर बनेगा, F E O S A O two structure बनेगा। उसका चलते वहाँ स्कैफोल्डिंग का जो फॉर्मेशन है वो ज़्यादा करेगा। नंबर एट है यही है कोइसिव जोन चेंज करेगा। नंबर नाइन है डेडमैन जोन भी चेंज होगा, मतलब two C plus O two two C O जो बोरोड रिएक्शन है होना था उसका प्रोडक्ट कट के मतलब रिड्यूस होके ये two C plus O two है मतलब टू सी ओ से डिकम्पोज करेगा, पार्शियल सी ओ बनेगा, उसका चलते सॉल्यूशन लॉस रिएक्शन ज़्यादा होगा। नंबर टेन है अभी इसमें hot metal temperature slag temperature है चेंज करेगा, इसका पैरामीटर्स का साथ है लॉन्ग टाइम चलाने पर स्कैब बनेगा। नंबर टेन है यही प्रॉब्लम है। नंबर इलेवन है अभी उसमें हॉट मेटल टेम्परेचर है चेंज होगा, हॉट मेटल टेम्परेचर चेंज होने से स्लैग टेम्परेचर भी उसमें स्लैग में एफ ई ओ जितना ट्रांसफ़र करना है point C below point five maintain होना है ये वो पॉइंट फाइव आने का चांसेस भी रहेगा। F E O S I O two pellet structure बनने से टैप होल से जो सिलिकॉन है मेंटेन होना है, वो सिलिकॉन मेंटेन हो नहीं पाता है। पार्शियल टेम्परेचर है हॉट मेटल टेम्परेचर मेंटेन होगा। टैपिंग ड्यूरेशन टाइम में सिलिकॉन भी वेरी करने का चांसेस रहेगा। उसका चलते अल्टरनेट प्रॉब्लम है टैप होल शॉर्ट लेंथ बनेगा। टैप होल शॉर्ट लेंथ है पेलेट स्ट्रक्चर है बनने से टैप होल शॉर्ट लेंथ होने का चांसेस भी रहेगा, उसको rectified करना है। सिंटर में अभी rectified होने का मतलब है सिंटर में फाइंस जाने से बारह तेरह पॉइंट का जो इरेगुलर पैरामीटर्स हैं मेंटेन करते हुए ये प्रॉब्लम आता है। ये प्रॉब्लम हम लोग हैं FURNACE चलाने टाइम में फेस करना पड़ेगा। ये प्रॉब्लम है कंट्रोल करने के लिए हम लोग हैं सेंटर में फाइंस है कम करना। सेंटर में फाइंस कम करने का एक ही अपना पास है प्रोसेस है। जो स्क्रीनिंग हो रहा है उसको सिंगल लेयर स्क्रीनिंग करवाना। सिंगल लेयर स्क्रीनिंग करवाने से अपना फाइंस जनरेशन है कम होगा, बाईपास हो जाएगा। जितना अब्रेसिव इंडेक्स है FURNACE में जाना उतना अब्रेसिव इंडेक्स है FURNACE में जाएगा। मतलब सेंटर में फाइंस कंट्रोल होने से मैक्सिमम FURNACE प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा, कोक रेट घटेगा, कोक रेट के चलते फ्यूल रेट भी घटने का चांसेस रहेगा। कोक रेट है ये अपना जो यहाँ प्रोडक्शन है दोनों का इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहेगा। अगर प्रोपोर्शनल पैरामीटर्स मेंटेन होने से आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है बढ़ेगा। यही देखना है। हम जो पैरामीटर्स बताया उसको आप एक बार स्टडी कीजिए। स्टडी करने से सेंटर में फाइंड से कंट्रोल हो जाता है सिंगल लेयर स्क्रीनिंग करने पर। अभी यही प्रोसेस है, उसको rectified करते आप आगे बढ़ाइए। मैक्सिमम जितना प्रॉब्लम आता है मैक्सिमम कंट्रोल हो जाता है। मैं जो सेफ्टी पॉइंट्स बताया है ये सेंटर में पॉइंट जाने से FURNACE में बारह तेरह पॉइंट्स हैं जो वहाँ प्रॉब्लम है फेस करना है। थर्टीन पॉइंट में मैं बताया बारह तेरह पॉइंट्स में वही rectified कीजिए, आपको FURNACE प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा, कोक रेट घटेगा। धन्यवाद।